20 नवंबर साल 1979, नासा का अपोलो 12 जब चांद की सतर पर क्रैश करवाया गया, तो टेक्निकली उस क्रैश के बाद या तो चांद के कुछ हिस्सों में थोड़ा सा भूकंप आना चाहिए था, या फिर उस इंपक्ट को एब्सॉर्ब करते वे क्रैश वाले एरिया पर किसी तर कराओ के बाद चांद ठीक उसी तरह से रिंग किया था, जैसे आउटर फोर्स अपलाई करने के बाद किसी घंटी में रिंगिंग साउंड आती है, अब देको बात क्या है ना, कि आप किसी भी घंटी को क्यों ना देख लीजे, उसके स्ट्रक्चर का सबसे बड़ा फंडमे अगर चांद ने इस तरह का कोई भी कारेक्टरिस्टिक्स उस समय शो किया, तो क्या इससे ये माना जा सकता है, कि हमारा चांद उपरी सतह के अंदर पूरी तरह से खोकला पड़ा हुआ है, और अगर वाकई चांद खोकला है, तो क्या उसके अंदर किसी एलियन स्पीसीज क या नहीं, इन प्रूफ्स को जस्टिफाई किया जा सकता है या नहीं, और अगर उनका जस्टिफिकेशन पॉसिबल नहीं है, तो उन प्लेम्स के पीछे की रियल साइन्स क्या है, वेलाज के इस वीडियो में हम इसी चीज को एनलाईज करते हुए, मून के एक एलियन स्पे जब मशूर फिजिसिस्ट और एस्ट्रॉनमर एडमंड हैली ने या आइडिया प्रोपोज किया, कि धर्ती की भले ही चार लेयर्स क्यों ना हो, लेकिन धर्ती अंदर से खोकली भी है, जिसके अंदर एलियन लाइफ फॉर्म्स एक्जिस्ट करती है, अब इस थेयरी के बार लेकिन जब इसी थेयरी से इंस्पायर होकर, साल 1901 में मशूर साइंस फिक्षन नोवेल राइटर H.G. Wells ने The First Man in the Moon नाम की एक कहानी पब्लिश की, तो उसमें उन्होंने एक ऐसे मून को प्रेजेंट किया, जो उपर से पूरी तरह से सॉलिड लगता था, और उसके अंदर क मुझ भी नहीं था, अब conspiracy theorists को ये कहानी पढ़कर एक अलग ही dopamine rush मिल गया, और उसके बाद से इस कहानी से influence होकर, लोग अलग-अलग research studies और figures का इस्तमाल करके, ये साबित करने की कोशिश करने लगे, कि Moon सच में अंदर से खोकला है, और उसके अंदर किसी alien civilization का रहस्य पा हुआ है, पर इस दावे में कितनी सचाई है, इसको साबित करने के लिए अलग-अलग arguments रखे जाते हैं, जिसमें सबसे famous argument है, अर्थ के comparison में Moon की density को लेकर, देखो अभी के understanding के हिसाब से, आथ से करीब 4.425, प्लस माइनस 0.025 billion years पहले, आउटर स्पेस से एक थिया नाम क Mars-like pseudo-planetary structure, जब early stage की Earth से टकराया था, तो इन दोनों ही bodies के collapse होने के बाद, धर्ती का एक बहुत major हिस्सा तूट कर, उसके 4 तरफ एकटा हो गया था, और एकटा हो चुके उसे हिस्से के collected spherical form को, आज की date में हम अपने चंद्रमा के रूप में जानते हैं, अब इस theory को contradict करते ह वे hollow moon को support करने वाले लोग ये कहते हैं, कि अगर इस theory में जरा सी भी सच्चाई है, तो Earth और moon की density को या तो एक दूसरे के almost equal होना चाहिए था, या फिर 19-20 का ही अंतर होना चाहिए था, मगर हकीकत तो ये है, कि जहाँ धर्ती की average density 5.51 ग्राम पर cm3 है, वहीं चांद के लिए ये आगड़ा 3.34 ग्राम पर cm3 पर आ जाता है, जो धर्ती के मुकाबले आदे से बस थोड़ा सा ही जाता है, और इतने बड़े फासले का हवाला देते हुए, कहीं न कहीं ये चीज भी साबित होती है, कि ये दोनों entities कभी एक दूसरे का हिस्सा हुआ ही नहीं करती थी, बल् आग से लगबग लगबग साड़े चार अरब साल पहले जब थीया धर्ती से टकड़ाई थी, तब उस कोलीजन का असर धर्ती के कोर तक नहीं पहुचा था, बल्कि पृत्वी का जो हिस्सा पृत्वी से अलग हुआ था, वो या तो उसके अपर क्रस्ट का था, या फिर density of the moon, और इसलिए अगर हम ये माने की उस टकराओ के बाद सिर्फ अर्थ के क्रस्ट और मेंटल का ही हिस्सा उपर जाकर कलेक्ट हुआ था, तो moon की density का फिकर बिल्कुल सटीक निकल कर इस logic के सामने फिट बैट जाता है, अब चलो ये तो हो गई numbers की बाद, पर साल 1969 में जो स पोड़े डेटा को study करना होगा, साल 1969 से 1977 तक जितने भी बार lunar mission execute किये गए, उसमें पहली readings को देखकर, NASA ने बहुत से seismographs moon पर install करवा दिये थे, ताकि चांद पर आने वाले भूकम को देखते वे, उसके अंदर क्या-क्या है, उसका idea लगाए जा सके, अब इस map में आप दे और ये readings हमें दो एहम बाते बताती है, पहली तो ये कि area to area moon quake की reading और उसका impact बदल जाता है, और shallow और deep quacks के according कई बार result भी change हो जाता है, वहीं इन reading से दूसरी बात ये भी पता चली कि धरती की तरह ही चांद पर भी भूकम के दौरान vibrations एक जगा से दूसरी जगा तक travel करते ह अपना असर दिखाती है, फिर चाहे उस quack को artificial ही क्यों ना create किया गया हो, अब ये दोनों properties धरती और बाकी सारी celestial bodies से resemble करते हुए, इस बात तो दर्शाने के लिए काफी है कि चांद के core और उसकी outer surface के बीच की जगा खोखली नहीं है, बलकि उसमें किसी ना किसी density के साथ matter ज अब रही बात ringing वाले result की, तो graph दिखाते हैं कि चांद पर आने वाले shallow moon quakes, यानि वो जिनका असर ज़्यादा गहराई तक नहीं जाता, उनमें ही mostly इस तरह के ringing results को observe किया जा रहा था, due to differences in textures, type and density of the planetary strata, लेकिन उनमें से कोई भी reading किसी भी खाली जगों को बिलकुल भी signify न में हमें मिला ये पोर ट्रायल, जिसमें आप oxygen, silicon, magnesium, iron, calcium और aluminium से बनी moon की upper crust के साथ साथ उसकी बाकी layers को भी observe कर सकते हैं, हाँ देखो यहाँ पर एक coincidence जरूर है, जिसको सुनकर पहली बार मैं भी surprise हो गया था, जिसको साल 2022 में आई movie moonfall में भी Casey refer करता है, और वो ये कि सूरज ह 400 गुना wider है, और गजब का इत्तिफाक तो ये है कि अर्थ के perspective से सूरज हमारे moon से exactly 400 गुना जादा ही दूर भी है, जिस वज़र से ये दोनों celestial bodies आसमान में बिल्कुल सेम साइज के ही लगते हैं, अब इस चीज के logic को अगर explain करने की कोशिश की जाए, तो वो तो देखो कि जरूरी नहीं है कि ब्रह्माण में हर चीज के पीछे कोई ना कोई mind bending logic होनी ही चाहिए, हो सकता है कि ऐसा ही ये बना हो, बात रही अगर कभी चंद्रमा के अपने orbit से हटकर धरती पर आने की, तो वो practically impossible है, जैसा कि movie में दिखाया गया है, क्योंकि हमारा moon तो उल्टा हर सा हमसे 1.5 इंची दूर जा रहा है, और जब चांद अंदर से खोकला है ही नहीं, तो उसके अंदर किसी तरह के spaceship structure की possibility की तो कोई बात ही नहीं होती है, फिर भी इसको लेकर आपकी क्या रहा है, और अगर आप इस theory को support करते हैं, तो क्या आपके पास इसका कोई valid proof है, नीचे comment क करके जरूर बताना, दोस्तों वीडियो पसंद आया, तो लाइक करके जाना, मैं मिलता हूँ आपको नेक्ष्ट एपिसोड के साथ, तब देख लिए बाई, जेए!